fuchsia os Google की तरफ से एंड्रॉयड के जैसे एक ओएस आने वाला है। इसका नाम आपने पहले सुना ही होगा। दो तीन साल पहले बहुत ज़्यादा चर्चा चल रही थी कि ये जो ओएस है ये गूगल लाने वाला है और एंड्रॉयड को ये जो है रिप्लेस करने वाला है, लेकिन आज तक इस ओएस के बारे में कुछ भी अपडेट नहीं आया। तो क्या इस ओएस के ऊपर, मतलब इस प्रोजेक्ट के ऊपर का काम गूगल ने बंद कर दिया है, या फिर ये ओएस आने वाला है और एंड्रॉयड को रिप्लेस करेगा? इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए दोस्तों। सबसे पहले जान लेते हैं ये fuchsia os है क्या। तो अगर एक लाइन में समझाओ तो one OS to kill them all, इसका मतलब है एक ओएस जो कि सारी जगह पे यूज किया जा सकता है। जैसे कि एंड्रॉयड के साथ आप अगर देखते हैं तो एंड्रॉयड जो है फोन में अलग होता है, जो वॉचेस होते हैं उनके अंदर वियर ओएस आता है, इवन टीवीज के अंदर भी अलग ओएस आता है, एंड्रॉयड टीवीज करके अलग ओएस आता है। और इन सारे में एक प्रॉब्लम कॉमन है कि इनमें अपडेट देना जो है वो गूगल के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल टास्क बन जाता है, क्योंकि इनमें जब अपडेट देना होता है तो वियर ओएस के लिए अलग अपडेट देना पड़ता है, एंड्रॉयड के लिए अलग अपडेट देना पड़ता है, मतलब मोबाइल्स के लिए अलग, टीवीज के लिए अलग, और इसमें बहुत सारे बग जो है वो रह जाते हैं। और ये बग्स इसलिए रह जाते हैं क्योंकि अपडेट पुश करते टाइम, मतलब जो भी आप देखते हैं आपके फ़ोन में सिक्योरिटी पैच अपडेट आते हैं, कम से कम 200, 300, 400 एमबी के होते हैं। इतने बड़े इसलिए होते हैं क्योंकि पूरा सिस्टम जो है वो अपडेट करना पड़ता है। तो ये प्रॉब्लमेटिक हो जाता है कि पूरे सिस्टम को अपडेट करे और उसके बाद सिक्योरिटी पैच भी अपडेट करे। ये सारी चीज़ें अवॉइड करने के लिए गूगल ने कुछ साल पहले, मतलब 2 से 3 साल पहले fuchsia नाम से एक ओएस जो है उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें जो है वो कही थी। और इस ओएस के बारे में इतनी ज़्यादा चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि आपके फ़ोन में, आपके टीवी में, आपकी घड़ी में, मतलब सारी जगहों पे एक ही ओएस चलने वाला है। यहाँ तक कि आपके ब्लूटूथ स्पीकर में भी ये ओएस जो है वर्क कर सकता है। मतलब सारी चीज़ें जो है वो एक ही ओएस से कनेक्टेड रहेगी और इसको अपडेट करना जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसमें सिक्योरिटी पैच डालना हो, मतलब जितना पार्ट अपडेट करना उतना ही पार्ट के ऊपर काम किया जाएगा और वो अपडेट हो जाएगा। एंड्रॉयड के जैसा नहीं है, पूरी तरह से अपडेट नहीं करना पड़ता। एक्चुअल में एंड्रॉयड जो था वो फोन्स के लिए डिजाइन किया ही नहीं गया था। एंड्रॉयड डिजाइन किया गया था कैमरा जो है उनके लिए, मतलब जो फोन के कैमराज है उनके लिए नहीं, जो डीएसएलआर वगैरह आते हैं उनके लिए। उसके बाद गूगल ने उसे इंप्लीमेंट किया, फोन्स के अंदर डाला, और गूगल ने भी नहीं सोचा था कि ये जो है इतना ज़्यादा फेमस हो जाएगा। तो fuchsia os आने के बाद ये सवाल उठता है, क्या एंड्रॉयड पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा या एंड्रॉयड रहेगा और साथ में fuchsia os भी आएगा, दोनों ही चीज़ें रहेंगी, क्या रहेगा? तो मैं आपको बता दूं, एंड्रॉयड के अंदर गूगल जो है वो ट्राई कर रहा है fuchsia os के कुछ फीचर जो है वो ऐड करने के बारे में। मतलब दोनों ओएस एक साथ नहीं रहेंगे, एंड्रॉयड के अंदर ही fuchsia os आएगा, कुछ अपडेट जो है वो fuchsia os के एंड्रॉयड के अंदर लाने के बारे में गूगल कोशिश कर रहा है।
और ये जो है ओपन सोर्स प्रोजेक्ट पे काम उनका चालू है और इसका जो डेवलपर प्रीव्यू जो है वो शायद इस साल के सितंबर महीने में आ सकता है, ऐसी कुछ खबरें आ रही गूगल की तरफ से। अभी तक ये कंफर्मेशन नहीं है कि आएगा नहीं आएगा। कुछ साल पहले इसका टीजर निकल के आ चुका था जिसके अंदर दिखाई दे रहा है कि fuchsia os कैसे वर्क करने वाला है। मतलब टैबलेट हो, लैपटॉप्स हो, फोन्स हो, सारी चीजों में एक ही साथ fuchsia os जो कैसे वर्क करने वाला है। और ये जो fuchsia os आने वाला है इसका मेन फोकस रहने वाला है आईओटी डिवाइस के ऊपर, क्योंकि आज की तारीख में अगर आप देखते हैं तो बहुत सारे आईओटी डिवाइस जो है वो हमारे डे टू डे लाइफ में आ चुके हैं, जैसे कि स्मार्ट वॉच हो, स्मार्ट बैंड हो, टीवीज हो, बहुत सारी स्मार्ट चीजें, बहुत सारे आईओटी डिवाइस जो है वो यूज में आने लगे। तो इन सारे के लिए fuchsia os जो है वो आने वाला है। और ये जो OS है गूगल की तरफ से शायद 2022 में हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि डेवलपर्स प्रीव्यू जो है वो सितंबर के महीने में आएगा, तो उसका अगला बैच जो है वो 1 से 2 महीने के बाद आएगा। और वैसे होते होते 2022 खत्म होते होते शायद हमें fuchsia os जो है वो देखने को मिल सकता है। ये आईओटी डिवाइसेस के लिए अलग से होगा और एंड्रॉयड फोन्स में एंड्रॉयड ही रहेगा, क्योंकि कौन सी भी कंपनी अपना इतना ज़्यादा चलने वाला प्रोडक्ट जो है वो उसे ऐसे ही रिप्लेस नहीं करेगी। आप सोच के देखिए, एंड्रॉयड जो है वो कितने सारे फोन्स में आता है और सारे ही फोन्स में अचानक से fuchsia os डाल देंगे, कितने लोग पसंद करेंगे नहीं करेंगे, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। और क्या पता fuchsia os में भी कुछ बग्स वगैरह आ सकते हैं, तो इतनी ज़्यादा रिस्क गूगल तो नहीं लेगा। तो ये जो है कि इसके कुछ फीचर जो है वो एंड्रॉयड के अंदर आ सकते हैं। तो यही सारी इंफॉर्मेशन थी fuchsia os के बारे में। तो अगर आपको वीडियो पसंद है दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और fuchsia os के बारे में आपके मन में कुछ भी सवाल हो नीचे कमेंट करके जरूर पूछिए दोस्तों।